Director Sudipto Sen की मूवी the kerala story आखिरकार काफी विवादों के बाद थिएटर्स में रिलीज हो गई, जिसमें लीड रोल में देखने को मिल रही हैं अदा शर्मा। अब कुछ लोग इस मूवी को द कश्मीर फाइल्स के साथ कंपेयर कर रहे हैं, पर क्या ये मूवी द कश्मीर फाइल्स जैसी बनकर निकल पाई है और आखिरकार इस मूवी के अंदर ऐसा है क्या कि लोग इसका इतना ज्यादा विरोध कर रहे हैं? आज की वीडियो में करेंगे इस बारे में बातें। तो hello friends, welcome back to my YouTube channel Filmy Ali. मैं हूं आपका दोस्त one and only NaushadAli. जब इस मूवी का ट्रेलर आया था तो ट्रेलर के अंदर हमको फिल्म मेकर्स बता रहे थे कि ये कहानी है Kerala की बत्तीस हजार लड़कियों की, जिनका जबरन धर्म चेंज करके उनको एक आतंकी संगठन आईसिस के लिए सौंप दिया गया था। पर फिर ट्रेलर को देखने के बाद काफी विवाद बढ़ा, विवाद सुप्रीम कोर्ट तक चला गया और सुप्रीम कोर्ट में विवाद पहुंचने के बाद फिल्म मेकर्स ने अपने ट्रेलर के डिस्क्रिप्शन में चेंज कर दिया। फिर ये कहानी बत्तीस हजार लड़कियों की नहीं रही, कहानी हो गई है Kerala की तीन लड़कियों की सच्ची घटना पर आधारित। अब आखिर में सच क्या है ये तो या तो फिल्म मेकर्स जानते हैं या फिर वो लड़कियां जानती हैं जिन पर ये सब गुजरी है। हम बात करते हैं इस मूवी की कहानी के बारे में। कहानी है शालिनी और उनकी दो सहेलियों की, जो नर्स बनना चाहती हैं, नए कॉलेज में ज्वाइन किया है और एक हॉस्टल में उनकी रूममेट है आसिफा, जिसके साथ वो रूम शेयर कर रहे हैं। पर आसिफा के इरादे क्या है उनसे वो पूरी तरह से बेखबर है। दरअसल आसिफा एक आतंकी संगठन आईसिस के लिए काम करती है, जिनका काम है अदर कास्ट के जितनी भी लड़कियां हैं उनका पूरी तरह से ब्रेन वॉश करके, उनका धर्म चेंज करके उनको आतंकी संगठन आईसिस को सौंपना। वहां पर इन लड़कियों को बस दो ही काम करने हैं, या तो आतंकवादियों के शरीर की भूख मिटानी है या फिर उनके लिए सुसाइड बॉम्बर बनने का काम करना है। अब शालिनी जो आसिफा के चंगुल में फंस चुकी है, क्या वो खुद को अपनी सहेली को बचा पाएगी और अगर नहीं बचा पाई तो उनके साथ क्या होगा, यह जानना है पहुंच जाइए नजदीकी सिनेमाघरों में, जहां पर यह मूवी आपको देखने को मिल जाएगी। पर मूवी के अंदर क्या है खास या क्या है बकवास, ये जानना है उसके लिए बस ये वीडियो देखिए शुरू से लेकर एंड तक बिना स्किप किए हुए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो उसको भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर हिट करके ऑल पे जरूर सेट कर ले, ताकि जब भी किसी नई मूवी का रिव्यू करूं नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो देखो, ये मूवी हर किसी के लिए बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि मूवी के अंदर बहुत ज्यादा ब्रूटलिटी है, खून खराबा है, कुछ रेप सीन्स भी हैं और कुछ डायलॉग्स ऐसे हैं जो सीधे सीधे दिल पर वार करते हैं और बहुत से लोगों की भावनाओं को भी ठेस पहुंचा सकते हैं, क्योंकि हिंदू देवी देवताओं के बारे में भी इस मूवी के अंदर बहुत कुछ बोला गया है। इसलिए अगर आप अंडर एज है या अनमैच्योर है तो इस मूवी से आप अपनी दूरी बनाकर रखें। और अगर आप ये सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं, आपको ऐसा सब कुछ सुनने की हिम्मत है या सब कुछ देखने की हिम्मत है, तो आप जाइए मूवी को देखिए, मूवी आपका तहे दिल से स्वागत करती है। बात करें मूवी के स्क्रीन प्ले की, मूवी का स्क्रीन प्ले काफी ज्यादा टाइट है, फास्ट है, एंगेजिंग भी है। मूवी की जो कहानी है वो पास्ट और प्रेजेंट में पैरेलल में चलती है। पास्ट में क्या चल रहा है वो भी मूवी के अंदर देखने को मिलता है और प्रेजेंट में क्या चल रहा है वो भी देखने को मिलता है। और यही खास बात ऑडियंस को शुरू से लेकर एंड तक इंगेज करके रखती है। एक्टिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो अदा शर्मा की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है, क्योंकि फिर चाहे शालिनी वाला लुक हो या फिर फातिमा वाला लुक हो, दोनों ही लुक में उन्होंने जिस तरह की अदाकारी दिखाई है इसमें उन्होंने साबित किया है कि वो आगे चलकर बहुत बड़ी एक्ट्रेस बनने वाली हैं और अगर इस रोल के लिए भविष्य में उनको कोई अवार्ड मिलता है तो उसमें चौंकने वाली बात बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि उन्होंने अपना रोल काफी ज्यादा ईमानदारी के साथ पेश किया है। बाकी मूवी के जितनी भी अदर कास्ट है सबने अपना काम काफी ईमानदारी के साथ प्ले किया है। मैं बात करें मूवी की सिनेमाटोग्राफी की तो वो भी काफी ज्यादा बेहतरीन है। फिर चाहे Kerala की लोकेशन हो, अफगानिस्तान की हो, सीरिया की हो, जितनी भी लोकेशंस यूज की गई है, जितने भी सेट डिजाइन तैयार किए गए हैं, वो मूवी को एक रियलिस्टिक लुक देते हैं। और इस तरह की फिल्मों में सिनेमाटोग्राफी के अंदर जब तक रियलिस्टिक लुक देखने को नहीं मिलता कि इंगेजमेंट क्रिएट नहीं हो पाता, और इस मूवी में वो इंगेजमेंट क्रिएट होता है। फिल्म मेकर्स ने कहानी में जो छोटी छोटी डिटेल्स होती है वो इकट्ठा की है जो ऑडियंस को इंगेज करके रखती है। मूवी के बैकग्राउंड स्कोर की बात करें तो वो भी काफी ज्यादा अच्छा है। सिचुएशनल वाइज वो हर एक मोमेंट को काफी अच्छे से हैंडल करता है, फिर चाहे वहां पर टेंशन वाला माहौल हो या सीरियस कंडीशंस हो, हर जगह जो बैकग्राउंड स्कोर है वो काफी अच्छा सुनने को मिला है। तो ओवरऑल अगर मैं इस मूवी की बात करूं, मूवी मुझको काफी ज्यादा पसंद आई है। अब देखो इसका सच्चाई के साथ कितना लेना देना है वो तो सिर्फ वही लोग जानते हैं जिनके साथ ये सब गुजरी है, या फिल्म मेकर्स की उन्होंने मूवी में कितना सच्चाई दिखाई है, कितना झूठ दिखाया, वही सब जानते हैं। हमने फिल्म को देखा है एक फिल्म के नजरिए से, और उस हिसाब से अगर मैं फिल्म को रेट करूं तो मैं दूंगा इस मूवी को थ्री आउट ऑफ फाइव की रेटिंग। खैर आप बताइए मूवी अगर आपने देखी है आपको कैसी लगी, अपनी राय कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर शेयर करें। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक जरूर करें। मिलूंगा फिर किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, दुआ में याद रखना।